हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC PracticeMock में। आज की जो क्लास होगी वो होगी time speed and distance, समय गति और दूरी। ये क्लास आज हम लोग पढ़ेंगे और इस क्लास में मैं आपको time speed and distance के पूरे Concept बताऊंगा। और ये जो time speed and distance का जो टॉपिक है वो आपको हमेशा, इसके क्वेश्चन हमेशा आपको देखे जाएंगे SSC और कोई भी अदर गवर्नमेंट एग्जाम में। तो आप इसे अच्छे से पढ़िएगा, अच्छे से समझिएगा और कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट में हमें बताइएगा, हम उसको जरूर सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो बिना कुछ देरी किए हुए हम स्टार्ट करते हैं आज का topic time speed and distance. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया time speed and distance, यहां पे आपको तीन चीजें देखने को मिल रही है, time speed and distance. तो एक एक करके हम समझेंगे कि ये तीन चीजें होती क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं एक एक चीज जो एक एक टर्म है वो आपको मैं बताऊंगा। तो क्या है Speed, speed, time and distance. ठीक है, ये तीन टर्म आप यहां पे देख रहे हैं, Speed, time and distance. <coughs> तो एक एग्जांपल लूंगा मैं कि सपोज दो प्लेस है, एक ए और दूसरा है बी, ये दो प्लेस है। ठीक है, एक कोई पर्सन है पी, एक बंदा है पी, वो ए से बी उसे जाना है, उसे कहां से जाना है, ए से बी जाना है। ठीक है, तो यहां से यहां का जो स्पेस होगा, यहां से यहां का ए से बी तक की जो स्पेस होगी वो कहला, कहलाएगी आपकी distance, जिसे हम डी से डिनोट करेंगे। ठीक है, तो यहां से यहां का स्पेस मैंने मान लिया कि ए से बी का स्पेस जो है वो 100 किलोमीटर है। क्या है, 100 किलोमीटर है। ठीक है, अब जो पी ए से बी जा रहा है, यहां से यहां जाने में उसे कुछ समय लगेगा, यहां से ए से बी जाने में पी को कुछ समय लगेगा, टाइम लगेगा। तो वो टाइम क्या है, वो टाइम मैंने मान लिया कि टी है 5 घंटे, 5 आवर्स। ठीक है, तो ये जो टी है, टी से डिनोट करेंगे वो आपका टाइम। तो इंटरवल, यहां से यहां जाने में जो इसे इंटरवल दो इवेंट हो रहे हैं, ए से बी जा रहा है मतलब ए से जाना है और बी पहुंचना है, दो इंटरवल हो रहे हैं, तो इस इंटरवल को जो सेपरेट कर रहा है वो कहलाएगा टाइम। ठीक है, क्या कहलाएगा, टाइम। अब देखो, अब distance मैंने समझ लिया, टाइम मैंने समझ लिया, अब मुझे समझना है Speed क्या होती है। अब मुझे समझना है Speed क्या होती है। तो Speed क्या होती है, the distance travelled by an object per unit time. Speed की डेफिनेशन क्या होती है, एक बार फिर से सुनिएगा, मैं जो बोल रहा हूं आराम आराम से बोलूंगा। The distance travelled by an object per unit time, मतलब जो गति की जो परिभाषा है वो है कि कोई व्यक्ति जितना दूरी पर यूनिट टाइम, ठीक है, पर यूनिट समय पे जितना दूरी तय करता है उसे गति कहते हैं, ठीक है। तो अब देखो मैंने बोला कि distance travelled by an object per unit time, तो पाँच घंटे में पर यूनिट का मतलब होता है हमेशा एक, यूनिट का मतलब होता है हमेशा एक, तो पाँच घंटे में अगर सौ किलोमीटर चल रहा है, सौ किलोमीटर चल रहा है, तो एक घंटे में कितना चलेगा, एक घंटे में हंड्रेड बाय फाइव, यानी कितना चलेगा, बीस किलोमीटर चलेगा, बीस किलोमीटर चलेगा। और यही इसकी हो गई बीस किलोमीटर पर आवर, ये हो गई स्पीड, मतलब एक घंटे में बीस किलोमीटर पर आवर, ठीक है। मतलब एक घ-, पांच घंटे में एक सौ बीस किलोमीटर चल रहा है, पांच घंटे में, सॉरी, पांच घंटे में सौ किलोमीटर चल रहा है, तो एक घंटे में बीस किलोमीटर चलेगा। और वही तो एक घंटे में कितना चला, बीस किलोमीटर, मतलब पर आवर कितना चल रहा है, बीस किलोमीटर चल रहा है, तो इसकी स्पीड हो गई ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, ठीक है, <clears throat> बीस किलोमीटर पर आवर। तो स्पीड हमने क्या देखा, स्पीड की जो डिफिनेशन हुई डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये जो आपका एक स्पीड का जो फॉर्मूला बना, यही formula time speed and distance के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, और इसी फॉर्मूले से सारे क्वेश्चंस बनेंगे। टाइम स्पीड और डिस्टेंस के लिए speed equal to distance upon time. तो स्पीड का फॉर्मूला क्या हो गया, distance, distance divided by time, ठीक है। तो <coughs> यहां से हमने एक फॉर्मूला निकाला कि speed equal to distance divided by time, यही बेसिक फॉर्मूला है और इसी फॉर्मूले से सारे क्वेश्चंस आपके बनेंगे। ओके, ठीक है, एक क्वेश्चन देखते हैं इसी फॉर्मूले से बेस्ड। एक क्वेश्चन लेकर आया हूं मैं कि a man covers forty kilometre in four hours, एक आदमी चालीस किलोमीटर चार घंटे में कवर करता है, फाइंड हिज स्पीड, ठीक है, इसका स्पीड निकालो, ठीक है। तो अभी मैंने क्या बोला, speed equal to, speed equal to distance upon time, distance divided by time, distance बटा टाइम, समय, सॉरी दूरी बटा समय, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या है, फोर एटी है, डिस्टेंस क्या है फोर एटी, और टाइम क्या है चार घंटे, तो कितना हो गया one twenty kilometre per hour, one twenty kilometre per hour. तो ये ए ऑप्शन हो गया। अब आप बोलेंगे कि ये किलोमीटर, ये पर आवर, ठीक है, तो ये इसकी यूनिट है, ये इसकी यूनिट है। अब मैं यूनिट आपको बताऊंगा कि यूनिट को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो इस, पहले देखो डिस्टेंस, डिस्टेंस हम लोग जनरली किलोमीटर, ठीक है, या मीटर में लिखते हैं। जनरली जो आपके क्वेश्चन आएंगे किलोमीटर या मीटर में आएंगे, सेंटीमीटर और कुछ भी आ सकते हैं, सेंटीमीटर में भी आ सकते हैं, मिलीमीटर, बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन जनरली आपका किलोमीटर और मीटर में होगा जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टाइम जो होगा या तो आवर में होगा, ठीक है, या तो सेकंड में होगा, या तो मिनट में होगा। टाइम की तो यही होती है तीन, आवर, सेकंड और मिनट। तो स्पीड अगर हम देखें तो जब स्पीड किलोमीटर होगा सॉरी दूरी किलोमीटर में होगा, Distance किलोमीटर में होगा, टाइम अगर आवर में होगा तो Speed क्या हो जाएगी, किलोमीटर पर आवर। Speed क्या हो जाएगी, किलोमीटर पर आवर। अगर Speed मीटर में होगा और सॉरी अगर Distance मीटर में होगा और टाइम अगर आपका सेकंड में होगा तो Speed क्या हो जाएगी, मीटर पर सेकंड। अगर Distance मीटर में होगा, टाइम मिनट में होगा तो मीटर पर मिनट, ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जनरली आपके ये जो होते हैं क्वेश्चन में आपके किलोमीटर पर आवर और मीटर पर सेकेंड, इस यूनिट में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जनरली आपके इसी दो यूनिट में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। और Distance जो आपका किलोमीटर में होगा और मीटर में हो सकता है, और टाइम जो है आवर और सेकंड में हो सकता है, ठीक है। तो यहां तक हमने समझा, देखा कि Speed की यूनिट क्या होती है, Distance की यूनिट क्या होगी, ठीक है, उसे हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, टाइम की यूनिट क्या होगी, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ये हमने देखा, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये फॉर्मूला है इससे मैं तीन कंक्लूजन निकालूंगा। ये जो फॉर्मूला मैंने आपके लिए लाया है कि speed equal to distance upon time, speed equal to distance upon time, इससे मैं तीन कंक्लूजन, तीन रिजल्ट निकालूंगा। आपको अच्छे से समझना है तीनों कंक्लूजन, ठीक है। <clears throat> बढ़िया से समझना आप ये तीनों कंक्लूजन क्या होगा, ठीक है, इस फॉर्मूले से। अगर मैं बोलता हूं, पहला कंक्लूजन मैं बोलता हूं कि अगर Distance को, Distance को कांस्टेंट कर दिया जाए, Distance को कांस्टेंट कर दिया जाए, ठीक है, Distance को कांस्टेंट कर दिया जाए, मतलब Distance कांस्टेंट है, Distance ना घट रहा है, कांस्टेंट का मतलब क्या होता है, ना घट रहा है ना बढ़ रहा है, सेम है, ठीक है। अगर Distance को कांस्टेंट कर दिया जाए तो क्या होगा, तो क्या होगा, तो ये होगा कि Speed जो होगी वो inversely proportional to time taken होगी। Speed जो होगी वो inversely proportional to time taken होगी। ये कैसे होगा, अब देखो, मान लो कि Distance है, ठीक है, Distance है 100 किलोमीटर, 100 किलोमीटर, ठीक है, और टाइम ले रहा है मान लो 20 आवर, ठीक है, 20 आवर, तो Speed क्या होगी, Speed हो जाएगी distance by time 100 by 20, 100 by 20 यानी 5 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ये पहला केस हो गया, ठीक है। दूसरा केस मैं बोल रहा हूं कि अगर Distance कांस्टेंट है, अब Distance क्या है, कांस्टेंट है, 100 ही होगा, टाइम ये ले रहा है मान लो 10 आवर, टाइम क्या ले रहा है, ये सेकंड केस में, ये सेकंड केस, ठीक है, ये फर्स्ट वाला केस है, ठीक है, टाइम 100 आवर ले रहा है, ठीक है। तो अब Speed क्या हो जाएगी, speed equal to 100 by 10, क्या हो जाएगी, 100 बाई 10 यानी 10 kilometre per hour, 10 kilometre per hour. तो अब देखो <coughs> यहां से मैंने निकाला कि टाइम ज्यादा है, अगर टाइम ज्यादा है तो Speed कम हो रही है, Speed कम हो रही है। ध्यान देना आप, टाइम ज्यादा है, टाइम ट्वेंटी आवर है तो Speed कम हो रही है। टाइम जैसे ही कम हुआ Speed बढ़ गई, टाइम जैसे ही कम हुआ Speed बढ़ गई। तो अब ये कैसे बढ़ी, ठीक है, तो ये उसी रेशियो में बढ़ी जिस रेशियो में टाइम घटा। टाइम पहले क्या था, पहले टाइम था ट्वेंटी, ठीक है, फिर क्या हो गया टेन, क्या था ट्वेंटी, फिर हो गया टेन। अगर इसको मैं रेशियो उसमें निकालूं तो क्या हो गया टू इस टू वन, क्या हो गया टू इस टू वन। तो Speed क्या हो गई, देखो Speed पहले थी फाइव, फिर हो गई टेन, पहले थी पांच, फिर हो गई दस। तो अब क्या हुआ <clears throat> देखो रेशियो क्या हो गई वन इज टू टू। तो देखो पहले दो से एक हुआ, यहाँ ए से दो हुआ, यानी उसी रेशियो में घटी जिस रेशियो में टाइम, उसी टाइम जिस रेशियो में घटी है उसी रेशियो में Speed बढ़ी है, ठीक है। ये चीज क्लियर है, ये चीज क्लियर है। तो अब देखो मैं अगर बोलूं ये टी वन है, ये, ये टी वन है और ये एस वन है, ये टी वन है और ये एस वन है, ये मैं बोलूं कि ये टी टू है, ये टी टू है, तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा आपका एस टू, ये कहलाएगा आपका एस टू। तो मैं अगर एक फॉर्मूला निकालूं यहाँ पे तो S one by S one by अगर एस टू करूं तो क्या आएगा, S one by S two करूं तो यहाँ पे क्या आएगा T two by T one, T two by T one. समझ में आया आपको? देखो एस वन क्या है, अब देखो यहाँ पे S one by S two, यानी एस वन कितना था फाइव, ठीक है, और एस टू क्या था दस, ठीक है, एस टू क्या था दस। अब टी टू क्या हो गया, यहां मैंने बोला T two by T one, तो टी टू क्या हो गया आपका दस और टी वन हो गया बीस। तो देखो आ गया वन बाई टू, ये भी आ गया वन बाई टू, ये आ गया वन बाई टू, ये भी आ गया वन बाई टू। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला, ये किसी क्वेश्चन में हम <coughs> इस टाइप के क्वेश्चंस आपके आते हैं एग्जाम में। तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है कि अगर इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है कि अगर कोई चीज बढ़ रही है तो जो उसका इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वो चीज, वो दूसरी चीज वो घटेगी। जैसे अगर टाइम घट रही है तो Speed बढ़ रहा है, ठीक है, टाइम घट रही है तो Speed बढ़ रही है। अगर Speed यहां से यहां बढ़ रही है, देखो Speed अगर ऐसे हम देंगे Speed बढ़ रही है, <coughs> सॉरी Speed घट रही है तो टाइम क्या होगा, बढ़ रही होगी, ठीक है। टाइम घट रहा है Speed बढ़ रहा है, ठीक है, टाइम बढ़ रहा है, Speed घट रहा है, ठीक है, क्लियर है। तो speed is inversely proportional to time taken, तो S one by S two equal to T two by T one. इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन बनाते हैं। जैसे मैंने बोला एक क्वेश्चन कि Ram who starts from point A and Shyam who starts from point B, नहीं ये, ये क्वेश्चन इस पे बेस्ड नहीं है, हम्म, ये क्वेश्चन है इस पे बेस्ड, ठीक है, कि Ram and Shyam take five hours and seven hours respectively to cover place A from place B, ठीक है। तो राम है, ठीक है, एक राम है, ठीक है, और एक श्याम है, एक राम है और एक श्याम है, ठीक है। तो वो बोल रहे हैं कि ए से बी जाने में, ए से बी जाने में देखो from cover place A from place B, यानी ए से बी जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डिस्टेंस क्या हो रहा है, ए और बी है, ठीक है, ए से बी जाना है यानी डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस क्या होगा, ए से बी का जो डिस्टेंस होगा सेम होगा। राम भी यहाँ से यहाँ जा रहा है और श्याम भी यहाँ से यहाँ जा रहा है, ठीक है, क्लियर है। तो <clears throat> राम जो टाइम ले रहा है वो पाँच घंटे ले रहा है, राम जो टाइम ले रहा है वो पाँच घंटे ले रहा है, और श्याम जो टाइम ले रहा है वो सात घंटे ले रहा है, ठीक है। तो ये हम मान लेते हैं कि ये हो गया मेरा टी वन और ये हो गया मेरा टी टू, ठीक है, ये हो गया मेरा टी वन और ये हो गया मेरा टी टू। अब कह रहा है if speed of Ram is thirty kilometre per hour, तो राम की स्पीड जो है वो थर्टी किलोमीटर पर आवर है, यानी स्पीड यहाँ पे दिए हुए, राम की स्पीड जो है थर्टी किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। अब पूछ रहा है श्याम की स्पीड क्या होगी, ये मुझे निकालना है। तो इसकी स्पीड मैं श्याम की स्पीड मान लेता हूँ, राम की स्पीड मान लेता हूँ एस वन और श्याम की स्पीड एस टू, राम की स्पीड एस वन और श्याम की स्पीड एस टू। तो S one by S two equal to मैंने क्या बोला था, T two by T one. तो एस वन क्या है, तीस है, ठीक है, एस टू मुझे निकालना है, ठीक है, टी टू सात और टी वन क्या हो गया पाँच, ठीक है, टी वन हो गया पाँच। तो ये क्या आ गया, चलो ये एक्चुअली सेवन होना चाहिए, फाइव होना चाहिए, बट यहाँ से भी आंसर निकल जाएगा। एस टू क्या हो जाएगा, एस टू तीस गुना पाँच बटा सात, यानी एक सौ पचास बटा सात किलोमीटर पर आवर, ठीक है, एक सौ पचास किलोमीटर, एक सौ पचास बटा सात किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ऐसे भी हम निकाल सकते थे कि T one is to T two, यानी T one by T two क्या है, पाँच बटा सात, ठीक है, पाँच बटा सात। तो S one by S two क्या हो जाएगा, S one by S two इसका उल्टा हो जाएगा, यानी S one by S two क्या हो जाएगा, सात बटा पाँच। तो S one by S two क्या हो जाएगा, सात बटा पाँच, ठीक है, S one by S two सात बटा पाँच। अब देखो सात की वैल्यू क्या दी गई है, एस वन क्या है तीस, सात की वैल्यू तीस दी गई है, सात की वैल्यू तीस दी गई है। तो यहाँ पे सीधा होगा कि सात की वैल्यू अगर तीस है, सात की वैल्यू तीस है, तो पाँच की वैल्यू क्या होगी, पाँच की वैल्यू होगी तीस बटा सात गुना पाँच, यानी one fifty by seven kilometre per hour, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। तो क्लियर है, फर्स्ट क्वेश्चन क्लियर है। हाँ, दूसरा कॉन्सेप्ट था एक, हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा। दूसरा अगर <coughs> ये हुआ, एक कंक्लूजन हमने निकाला, अब दूसरा कंक्लूजन हम निकालते हैं कि अभी मैंने बोला speed equal to distance upon time, ठीक है। अभी जो हमने एक कंक्लूजन निकाला कि हम distance को क्या कर रहे हैं, कांस्टेंट रख रहे हैं, इस distance को क्या कर रहे हैं, कांस्टेंट रख रहे हैं। लेकिन अगर distance को कांस्टेंट ना रख के टाइम को कांस्टेंट रख दिया जाए, है ना, अगर distance को कांस्टेंट ना रख के टाइम को कांस्टेंट रख दिया जाए तो क्या होगा, तो क्या होगा, आइए देखते हैं क्या होगा, है ना। तो क्या होगा, आइए देखते हैं क्या होगा। तो अगर मान लो टाइम कांस्टेंट है, अगर मान लो टाइम कांस्टेंट है, टाइम कांस्टेंट है, तो Speed जो होगी वो directly proportional to distance travelled होगी। Speed जो होगी directly proportional to distance travelled होगी, ठीक है। कि अगर टाइम कांस्टेंट है तो Speed बढ़ेगी, distance भी बढ़ेगा, Speed घटेगी, distance भी घटेगा। मतलब अब किस रेशियो में घटेगा बढ़ेगा वो हम देखेंगे, ठीक है, वो हम देखेंगे कि सपोज <coughs> Speed कांस्टेंट है, ठीक है, तो दो केस लेंगे हम, क्या लेंगे, दो केस लेंगे, ठीक है। टाइम को कांस्टेंट रखना है तो पहला केस मान लिया कि Speed जो है वो 40 किलोमीटर पर आवर है, 40 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है।
और टाइम जो है वो मान लो पाँच है, पाँच घंटे, फाइव आवर्स, ठीक है। टाइम जो है पाँच घंटे है, ठीक है। तो Distance क्या होगी, Distance हो जाएगी दो सौ किलोमीटर। Distance क्या होगी, दो सौ किलोमीटर। ये मेरा पहला केस है, ये मेरा पहला केस है। दूसरा केस क्या होगा, देखो कि Speed को मैंने बढ़ा दिया, Speed को मैंने कर दिया मान लो फिफ्टी किलोमीटर पर आवर, Speed को मैंने बढ़ा दिया और टाइम को मैंने सेम रखा। टाइम क्या रखना है, सेम रखना है, टाइम होगा फाइव आवर्स, टाइम सेम रखना है। तो Distance ट्रेवल क्या हो जाएगा, Distance ट्रेवल हो जाएगा टू फिफ्टी किलोमीटर, ठीक है। Distance क्या ट्रेवल क्या हो जाएगा, टू फिफ्टी किलोमीटर। <coughs> देखो Distance ट्रेवल इक्वल टू क्या होगा, यहाँ पे अगर speed equal to distance by time है तो Distance इक्वल टू क्या होगा, Speed इनटू टाइम, यही होगी ना Distance की फॉर्मूला, Distance का फॉर्मूला यही होगा। अब देखो चालीस था दो सौ हुआ, ठीक है, पचास हो गया दो सौ पचास हो गया, ठीक है। तो आप देखेंगे किस रेशियो में, है ना, किस रेशियो में Speed अगर बढ़ रही है तो Distance भी किस रेशियो में बढ़ रही है, ये हमें देखना है, ये हमें देखना है। तो देखो पहले था चालीस, तो चालीस, ठीक है, फिर हो गया पचास, फिर हो गया पचास, तो रेशियो क्या हुई फोर इस टू फाइव, रेशियो क्या हुई फोर इस टू फाइव। अब देखो Distance क्या हो गया, दो सौ हो गया, ठीक है, फिर क्या हो गया Distance ढाई सौ हो गया, अब भी क्या हुई फोर इस टू फाइव। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जिस रेशियो में, जिस रेशियो में Speed बढ़ेगी या घटेगी, जिस रेशियो में Speed बढ़ेगी या घटेगी उसी रेशियो में Distance बढ़ेगा या घटेगा। समझ में आ गया? तो इससे क्या कंक्लूजन निकालेंगे, इससे ये कंक्लूजन हमारा निकलेगा कि S one by S two equal to D one by D two होगा, S one by S two equal to D one by D two होगा अगर टाइम कांस्टेंट होगा। अगर टाइम कांस्टेंट है, ठीक है, अगर टाइम कांस्टेंट है तो S one by S two equal to D one by D two होगा, ठीक है। दिस इज द फॉर्मूला है, ठीक है। ये हमारा एक कंक्लूजन निकलेगा, एक कंक्लूजन निकलेगा, ठीक है। इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन बनाते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन इस पे बेस्ड है <clears throat> कि Ram who starts from point A and Shyam who starts from point B, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है ये देखो क्वेश्चन, ये मान लो पॉइंट है ए, ठीक है, ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है आपका बी, ये पॉइंट है आपका बी। तो Ram who starts from point A, तो यहाँ से राम स्टार्ट करता है, and Shyam who starts from point B, और श्याम यहाँ से स्टार्ट करता है, ठीक है। मीट एट पॉइंट सी, यहाँ पे मान लो कोई पॉइंट सी है, यहाँ दोनों आकर मिलते हैं, ठीक है। Speed of Ram and Shyam is 40 kilometre per hour and 50 kilometre per hour respectively. तो राम की स्पीड जो है वो 40 किलोमीटर पर आवर है और श्याम की स्पीड जो है वो है 50 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। The distance between A and B, A और बी की जो डिस्टेंस दी गई है वो है 360 किलोमीटर। क्या दिया गया है? 360 किलोमीटर, ये डिस्टेंस दी गई है। Find the distance covered by Shyam, यानी श्याम कितना डिस्टेंस कवर किया, मतलब बी और सी का डिस्टेंस आपको निकालना है। तो यहाँ पे जो दिया है, अब यह राम और श्याम एक साथ स्टार्ट करते हैं। यहाँ क्वेश्चन में थोड़ा सा हो सकता है देना चाहिए, बट यहाँ आपको समझ लेना चाहिए। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आया तो ये समझ लेना चाहिए कि दोनों साथ में स्टार्ट किया है ना। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आया तो ऐसा मत समझना कि राम कुछ देर बाद स्टार्ट करता है, श्याम आ, पहले स्टार्ट करता है, कौन पहले स्टार्ट करता है, कौन बाद में स्टार्ट करता है। कभी कभी ये क्वेश्चन कंफ्यूजिंग होते हैं लोगों को, लेकिन अगर कुछ नहीं दिया हुआ तो समझ लेना कि आप दोनों सेम टाइम पे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो राम और श्याम सेम टाइम पे स्टार्ट करते हैं, ठीक है, हम भी यही समझेंगे। अब <coughs> बोल रहा है कि बी और सी का डिस्टेंस निकालना, ठीक है। अभी मैंने क्या बोला आपको, अभी मैंने बोला कि S one by S two equal to D one by D two होता है, ठीक है। S one by S two equal to D one by D two होता है। तो आपने क्या करना है, चालीस बटा पचास इक्वल टू डी वन क्या हो गया, ए सी बाय बी सी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस, ठीक है, और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस दिया नहीं है। तो अब अगर आप इसको मानोगे x, इसको मानोगे 360 माइनस एक्स, हमें वेरिएबल यूज नहीं करना है, हमें वेरिएबल यूज नहीं करना है क्योंकि हमें एग्जाम निकालना है। हमें क्या करना है, हमें एग्जाम निकालना है, तो हमें वेरिएबल का यूज नहीं करना है। तो हम कैसे करेंगे, रेशियो से करेंगे। क्या करेंगे, रेशियो से करेंगे। तो ये देखना आप रेशियो से ये कैसे होगा, ठीक है। जब भी अगर आपके इस टाइप का क्वेश्चन आएगा हमेशा आप रेशियो निकालेंगे। क्या निकालेंगे, रेशियो निकालेंगे, ठीक है, ये याद रखना। क्या निकालेंगे, रेशियो निकालेंगे। तो देखो एस वन और एस टू का रेशियो क्या होगा, S one ratio S two, जो अभी मैंने आपको बताया था हम्म यहाँ पे देखो S one by S two D one by D two ये क्या है? ये तो रेशियो ही है ना, ये क्या है? इनकी रेशियो है। मतलब S one by S two का जो रेशियो होगा वो D one by D two का रेशियो होगा, ये रेशियो ही है। तो आपको यहाँ पे समझना है कि ये क्या है, ये रेशियो है, ये क्या है? रेशियो है। तो S one is to S two क्या होगा? Forty ratio fifty equal to four upon five, ठीक है, फोर अपॉन फाइव। अब देखो तो A C by B C, A C by B C की भी रेशियो होगी फोर इज टू फाइव, यानी नाइन की। आप देखो यहाँ पे दिया हुआ है ए ए बी, यानी टोटल Distance दिया हुआ है, तो दो यहाँ मतलब ये चार हिस्सा है और ये पांच हिस्सा है, ये ए सी चार हिस्सा है और बी सी पांच हिस्सा है, यानी नौ हिस्से का जो वैल्यू है वो है थ्री सिक्सटी, ठीक है, नौ हिस्से का वैल्यू थ्री सिक्सटी। हमें कितना का हिस्सा निकालना है? हमें पांच हिस्सा निकालना है, तो फाइव का वैल्यू हो जाएगा three sixty by nine into five, ठीक है, तो नौ चक छत्तीस, चालीस गुना पाँच क्या हो गया? दो सौ kilometre. Answer D, answer D. तो यहाँ से यहाँ का Distance 200 किलोमीटर हो गया। तो ठीक है, ये आपने देखा कि कैसे हम रेशियो मेथड से, या देखो जो ट्रिक्स होती है वो जनरली रेशियो मेथड से निकलती है। जब भी आप क्वेश्चन बनाओगे ना तो रेशियो हमें, रेशियो जो ऐसा टॉपिक है जो आपके जितने भी अरिथमेटिक पार्ट हैं, मतलब आपके जो maths के क्वांट के जो अरिथमेटिक पार्ट है उसमें रेशियो का जो इंपॉर्टेंस है बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है। इसलिए रेशियो मेथड को अच्छे से समझना, ठीक है। रेशियो अच्छे से अगर समझ गए तो आपका हर क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा, जिसमें आपको कम टाइम लगेगी। जब भी आप क्वेश्चन को बनाओगे तो कम टाइम लगेगा जब आप रेशियो मेथड को अच्छे से समझ जाओगे, ठीक है। तो ये रहा आपका सवाल नंबर दूसरा। तीसरा हमने बोला था कि हम तीन कंक्लूजन निकालेंगे, है ना, दो कंक्लूजन निकल गया। तीसरा कंक्लूजन ये है कि Speed, तीसरा कंक्लूजन आप समझ गए होंगे, तीसरा कंक्लूजन आप समझ गए होंगे। दो को कांस्टेंट किया, एक बार Distance को कांस्टेंट किया, एक बार टाइम को कांस्टेंट किया। आप किसे कांस्टेंट करेंगे? आप Speed को कांस्टेंट करेंगे। आप किसे कांस्टेंट करेंगे? Speed को कांस्टेंट करेंगे। तो अगर Speed, ठीक है, speed equal to distance by time, अगर ये ही कांस्टेंट हो गया, यानी Speed ही कांस्टेंट हो गया, Speed कांस्टेंट हो गया, तो Distance और टाइम में क्या रिलेशन आएगा, ठीक है, Distance और टाइम में क्या रिलेशन आएगा। चलो एग्जांपल देखते हैं। केस वन मान लो लिया कि Distance Speed जो है वो मैंने बोल दिया 40 किलोमीटर पर आवर है, Speed जो है मैंने बोल दिया 40 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। तो और <clears throat> टाइम को मैंने बोल दिया मान लो 5 आवर्स है, ठीक है। तो Distance क्या होगा? Distance आपकी आएगी 200 किलोमीटर। Distance क्या आया? 200 किलोमीटर। ये हो गया आपका केस नंबर वन, ये हो गया केस नंबर वन। अब दूसरा केस हम देखते हैं। दूसरा केस, दूसरा केस क्या होगा? Speed सेम है, Speed आपका 40 है, 40 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। टाइम जो होगा, टाइम अब मैंने क्या किया, अब टाइम मैं दस पाँच, पाँच के जगह मैं टाइम सात कर देता हूँ, सेवन आवर्स, ठीक है। तो Distance क्या होगी, Distance होगी 280 किलोमीटर, ठीक है। अब देखो Speed सेम है, Speed सेम है, Speed यहाँ भी सेम है, ठीक है। टाइम पाँच है, यहाँ पे टाइम सात है, तो Distance यहाँ दो सौ हो गया, यहाँ Distance दो सौ अस्सी हो गया। तो अब देखो कि ये जो अगर Speed सेम होगी, Speed सेम होगी तो किस रेशियो में, टाइम किस रेशियो में बढ़ रहा है और then distance उसी रेशियो में बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है, वो हम देखेंगे। तो यहाँ पे जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। अगर Speed कांस्टेंट रहा तो time is directly proportional to distance travelled, ये याद रखना, time is directly proportional to distance travel, मतलब जिस प्रोपोर्शन से टाइम बढ़ रहा है या घट रहा है उसी प्रोपोर्शन से Distance घटेगा या बढ़ेगा, ठीक है, ठीक है। तो अब देखो, तो यहाँ पे टाइम की रेशियो क्या होगी, मान लो case one T one is to T two क्या हो गया, पांच रेशियो सात, तो उसी तरह D one is to D two क्या हो गया, दो सौ रेशियो दो सौ अस्सी, ये भी वही होगा पांच रेशियो सात। ये आपका यहाँ पे कंक्लूजन निकला, यानी Speed अगर कांस्टेंट है, Speed जो है वो कांस्टेंट है, तो D one upon D two equal to क्या होगा, T one upon T two, ठीक है। ये आपका conclusion number three, conclusion number three, ठीक है। कोई डाउट? तो इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन कर लेते हैं, है ना, इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन कर लेते हैं कि Arvind takes five hours to cover 150 kilometre, ठीक है, find the time taken by him to cover 120 kilometre. Arvind पांच घंटे में डेढ़ सौ किलोमीटर चलता है, तो 120 किलोमीटर चलने में उसे कितना टाइम लगेगा? तो देखो रेशियो मेथड, यहाँ पे टाइम निकालना है मुझे, क्या निकालना है, टाइम निकालना है। Distance दिया हुआ है, यानी D one ratio D two क्या दिया हुआ है, वन फिफ्टी रेशियो वन ट्वेंटी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, five ratio four, five ratio four, ठीक है। यहां से मुझे निकल गया D one is to D two, तो T one is to T two यानी सेम रेशियो में टी वन और टी टू होगा, तो टी वन क्या है, पांच है, ठीक है, टी वन पांच है, तो टी टू क्या होगा, चार हो जाएगा, है ना, सेम रेशियो होगा। <coughs> पांच घंटे ले रहा है तो चार हो जाएगा, है ना। तो टी टू जो होगा वो क्या हो जाएगा बताओ, पांच बटा पांच गुना चार, ये हुआ ना, यानी चार, ठीक है, चार, समझ में आया? अगर ऐसा <coughs> ठीक है, तो टी टू चार, चार घंटे ले रहा है, ठीक है, पाँच रेशियो चार, क्लियर है, ओके, ठीक है। तो यहाँ से मैंने तीन कंक्लूजन निकाला जो मैं एक बार आपको लिख देता हूँ, ठीक है, कि अगर Distance कांस्टेंट है, Distance कांस्टेंट है तो Distance कांस्टेंट है तो Speed जो होगी वो inversely proportional to time taken होगी, ठीक है। अगर टाइम कांस्टेंट है, ठीक है, तो Speed जो होगी वो directly proportional to distance travel होगी। बट अगर Speed कांस्टेंट है, Speed कांस्टेंट है तो Distance जो होगी वो directly proportional to time taken होगी। सेम उल्टा भी हो जाए, time is inversely proportional to speed, distance is directly proportional to speed and time is directly proportional to distance, ठीक है। तो ये आपका, तो ये, हम्म, तो ये आपका हो गया जो तीन कंक्लूजन निकाला उससे हम लोगों ने ये सवाल किया, ठीक है। अब जो है कुछ कन्वर्जन है कि हम यूनिट को कैसे कन्वर्जन कर, कन्वर्ट करेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि Speed जो है उसको हम जनरली आप जो क्वेश्चन देखेंगे उसमें किलोमीटर पर आवर या मीटर पर सेकंड में होगी, ठीक है। जनरली आपके यही क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन में जनरली ये रहते हैं, ठीक है। और भी पूछ सकते हैं, वो कन्वर्जन जब क्वेश्चन होगा तब हम देखेंगे। बट जो जनरल होता है हमेशा पूछा जाता है, वो एक बार में अगर आपको पता रहे तो आपको उसको बार बार करने की जरूरत नहीं है। तो जो जनरल होता है वो किलोमीटर पर आवर या मीटर पर सेकंड में होता है, ठीक है। ये आपका Speed जनरली यही होता है। तो अगर Speed आपका किलोमीटर पर आवर में है और उसे आप मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसे मल्टीप्लाई कर दीजिए फाइव बाई एटीन से, ठीक है। उसे मल्टीप्लाई कर दीजिए फाइव बाई एटीन, क्योंकि one kilometre per hour equal to होता है five by eighteen metre per second. ये क्यों होता है? देखो वन किलोमीटर में कितने मीटर होंगे, कितने मीटर होंगे, हजार मीटर होंगे, ठीक है। और <clears throat> टाइम क्या होगा, एक घंटे में कितने सेकंड होते हैं, छत्तीस सौ सेकंड, ठीक है, छत्तीस सौ सेकंड कन्वर्ट किया तो ये हो गया फाइव बाई एटीन, ठीक है, ये अठारह, ये पाँच, ठीक है, तो ये five by eighteen metre per second, इसीलिए ये ऐसा हो गया, कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो मान लो दिया हुआ है कि Speed जो आपकी दी गई है वो नब्बे किलोमीटर पर आवर, नब्बे किलोमीटर पर आवर, ठीक है। इसे हमें मीटर पर सेकंड में करना है तो क्या करेंगे, नब्बे को पाँच बाई अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड आ जाएगा आंसर, ठीक है। अगर इसका उल्टा दिया हो, अगर इसका उल्टा दिया हुआ है यानी कि स्पीड जो है मीटर पर सेकंड में दिए हुए उसे आपको किलोमीटर पर आवर में करना है, तो क्या करेंगे हम एटीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, एटीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, ओके। हम्म, तो देखो सेम चीज यही मैं एग्जांपल लेता हूं कि अगर ट्वेंटी फाइव, अगर ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है, ठीक है, इसको हमें किलोमीटर पर आवर में करना है, तो क्या करेंगे twenty five into eighteen by five, five five जा, यानी अठारह पच्चे नब्बे किलोमीटर पर, ये आपका आंसर आ गया। तो कन्वर्जन का समझ में आ गया, ठीक है। जब हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको ये ध्यान रखना है, आपको ये ध्यान रखना है। चलो ये क्वेश्चन है, ये हम देखते हैं, ठीक है, बेसिक क्वेश्चन है। आज के इस क्लास में मैं कुछ बेसिक, आज के इस क्लास में सिर्फ बेसिक क्वेश्चन लेकर आया हूँ। अगली जो क्लास होगी हमारी उस पर मैं और टाइप्स के क्वेश्चन लाऊंगा जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जो SSC और कोई भी एग्जाम गवर्नमेंट एग्जाम में उसमें पूछे जाते हैं, वो क्वेश्चन करेंगे हम अगले क्लास में। इसमें सिर्फ बेसिक आपकी ये क्लास इसलिए रखा गया है कि आपको जो है वो बेसिक सिखाया जाए, आपकी बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए, देन हम एडवांस में जाएंगे, ठीक है। तो ये बेसिक क्वेश्चन है, देखते हैं। Speed of a car is seventy five, seventy two kilometre per hour. Speed कोई कार की 72 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। तो distance covered by car in twelve minute, sorry twelve seconds, ठीक है। अब देखो आंसर यहाँ पे दिया है मीटर में, ठीक है। जब आंसर मीटर में दिया हुआ है तो हम मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ आंसर अगर किलोमीटर में होता तो किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे, तो हमें इसको मीटर पर सेकंड में करना है, ठीक है। तो 72 को 5 बाई एटीन, अभी बताया था कन्वर्जन, 5 बाई एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया 20 मीटर पर सेकेंड। ये क्या हो गया 20 मीटर पर सेकेंड, <clears throat> ठीक है। अब देखो ये पूछ रहा है कि 12 सेकंड में क्या कितना distance ट्रेवल, सॉरी कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। हाँ, तो distance equal to speed into time होता है, distance equal to speed into time. तो अब देखो स्पीड क्या है, 20 है, स्पीड होगी 20 और टाइम कितना ले रहा है 12 सेकेंड, टाइम ले रहा है 12 सेकेंड, तो 240 मीटर। आंसर क्या आ गया आपका 240 मीटर, ठीक है, क्लियर है, आंसर क्लियर है। आंसर क्या हो गया 240 मीटर। तो <clears throat> ये बेसिक क्वेश्चन है। कन्वर्जन से हमने देखा कि कन्वर्जन से क्या एक क्वेश्चन बना। अगला क्वेश्चन है कि speed of a bike is 15 metre per second, find the distance covered by bike in 5 hours. अब देखो यहाँ पे क्या है, 15 मीटर पर सेकेंड उसकी Speed दी गई, दी गई है, लेकिन जो टाइम है, टाइम आपका आवर्स में दिया गया है। टाइम क्या दिया है, आवर्स में दिया गया है, और Speed जो है मीटर पर सेकेंड में दिया गया है। तो एक चीज आप बहुत लोग ये करते हैं कि 15 गुना 5 कर देते हैं, 15 गुना 5 कर देते हैं, नहीं करना ये, ये नहीं करना है, हमें सीखना भी नहीं है। बस मैंने आपको ये बता दिया कि ये बहुत लोग कर देते हैं, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। मीटर पर सेकेंड में दिया गया है अगर Speed और यहाँ पे आवर्स दिया गया, तो इस आवर्स को किलोमीटर पर आवर में करेंगे, है ना, यानी ये जो सेकंड है उसको आवर में करेंगे, या फिर ये जो यहाँ पे देखो किलोमीटर में दिया गया आंसर, यहाँ पे किलोमीटर में आंसर दिया गया है, तो हमें इसको किलोमीटर पर आवर में Speed को चेंज करना है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको ये ध्यान रखना है कि कन्वर्जन क्या करना है, मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में करना है या किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में करना है, है ना। तो यहाँ पे देखो आवर्स में दिया गया है, तो अगर इसको हम किलोमीटर पर आवर में करेंगे तो हमारा आंसर भी किलोमीटर में आ जाएगा, जो Distance होगा, ठीक है। तो इसको क्या करना है, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में करना है। तो क्या करते हैं, एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, एटीन बाय फाइव से फाइव थ्री जा, तो क्या हो गया 54 kilometre per hour, 54 kilometre per hour, ठीक है। अब ये पूछ रहा है Distance क्या होगी, Distance तो 54, distance equal to speed into time, distance equal to speed into time, है ना, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा था, ठीक है। तो 15 इंटू क्या हो गया, कितना घंटे में करना है, 5 घंटे में, सॉरी 54 है, है ना, 54 है, 54 इंटू 5, तो ये हो गया 270 किलोमीटर। क्या आ गया <clears throat> 270 kilometre. तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो देखा हमने बेसिक, ये सारे बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है, आराम से ये बन जाने चाहिए आपके। हम्म, एक आ, अब जो हम लोग पढ़ेंगे वो है एवरेज Speed, है ना। अब जो हम पढ़ेंगे वो है एवरेज Speed, ठीक है। तो एवरेज Speed क्या होती है, अभी तक हमने, हम्म, पढ़ा Speed, अभी तक हमने क्या पढ़ा, अभी तक हमने सिर्फ पढ़ा Speed, ठीक है, अभी तक हमने पढ़ा Speed. अब आ गया है इसके पहले एक टर्म एवरेज Speed, ठीक है। तो एवरेज का मतलब क्या होता है, एवरेज का मतलब होता है आपका, देखो सबसे पहले एवरेज क्या होता है वो समझते हैं ना। एवरेज, एवरेज का मतलब होता है मीन, यानी कि है ना। एवरेज का मतलब मीन, मतलब एवरेज में मीन वैल्यू निकालते हैं ना, औसत वैल्यू, एवरेज का मतलब औसत, ठीक है। तो औसत स्पीड यानी औसत गति, है ना, एवरेज स्पीड यानी औसत गति, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो <coughs> एक एग्जांपल लेता हूं मैं जिससे आपका एवरेज क्या होता है वो क्लियर हो जाएगा, है ना, एवरेज स्पीड क्या होता है वो क्लियर हो जाएगा। तो जैसे मैं बोल रहा हूं कि एक पर्सन है पी, एक पर्सन है पी, ठीक है, इसके चार या दो या तीन चार केस लेते हैं। जैसे मान लो पहला केस लिया कि पर्सन जो है वो 100 किलोमीटर चला, ठीक है, 100 किलोमीटर चला, पर्सन जो है पी वो 100 किलोमीटर चला, ठीक है, क्लियर है। ये डिस्टेंस मान लेते हैं, ठीक है, ये डिस्टेंस और इसका ये टाइम लेते हैं। तो 100 किलोमीटर चलने में पर्सन ने लिया मान लो दो घंटे, टू आवर्स, ठीक है, दो घंटे लिया, ठीक है। हम्म। दूसरा, तो यहाँ पे <coughs> केस वन, दूसरा जो सिचुएशन है पी जो है अब जो है फिर से 80 किलोमीटर चला, 80 किलोमीटर चला, ये इंटरवल में चल रहा है। जो पी है वो डिस्टेंस को इंटरवल में, मतलब कुछ कुछ इंटरवल्स में चल रहा है, ठीक है। तो पी जो है हंड्रेड किलोमीटर, एटी किलोमीटर चला, अब जो इसको ट्रेवल करने में फोर आवर्स ले रहा है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि इसकी स्पीड यहाँ पे फिफ्टी है, ठीक है, इसकी स्पीड यहाँ फिफ्टी है, इसकी स्पीड यहाँ पे ट्वेंटी हो गई, यानी कि स्पीड अलग अलग स्पीड से वो चल रहा है, जो पी है वो अलग अलग स्पीड से चल रहा है। तीसरा केस में उसने स्पीड चेंज किया, ठीक है, तीसरा केस में इसने स्पीड चेंज करके वो अब 160 किलोमीटर चलता है मान लो, ठीक है, 140 किलोमीटर चलता है। इस बार टाइम वो फिर से चार घंटे ले रहा है, फोर आवर्स, ठीक है। अब की बार इसकी स्पीड क्या हो गई, फोर्टी, ठीक है, समझ में आया। <coughs> फिर से जो है फोर्थ बार में वो, अब की बार वो मान लो कि साठ किलोमीटर चलता है, साठ किलोमीटर चलता है, ठीक है। लेकिन और इसके बाद इसको चलने के लिए वो मान लो दो घंटे ले रहा है, टू आवर्स, ठीक है। तो इस बार इसकी स्पीड क्या आ गई, तीस, इस बार इसकी स्पीड क्या आ गई, तीस, ठीक है। ये क्लियर है। चार सिचुएशंस है, फोर सिचुएशंस है, समझना हर एक सिचुएशन को कि पी जो है पहले सौ किलोमीटर चलता है, ठीक है, और दो घंटे लेता है, ठीक है, पहले बार में पचास की स्पीड से। दूसरा बार अस्सी किलोमीटर चलता है, चार घंटे लेता है ट्वेंटी की स्पीड से, ठीक है। तीसरा बार एक सौ साठ किलोमीटर चलता है, चार घंटे लेता है चालीस का स्पीड से, ठीक है। फोर्थ टाइम साठ किलोमीटर चलता है, दो घंटे लेता है तीस का स्पीड से।
तीस का Speed से, ठीक है। तो अब मुझे बताओ कि इसकी एवरेज Speed क्या होगी। पहले मैं आपको बताता हूं कि लोग जनरली क्या करते हैं कि एवरेज Speed निकालने के लिए सारे Speed निकाल देंगे, यानी 50 प्लस 20 प्लस 40 प्लस 30, और क्या करेंगे, डिवाइडेड बाय 4 कर देंगे, ठीक है, डिवाइडेड बाय 4 कर देंगे, ठीक है। नहीं करना है, नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है। बहुत लोगों को मैंने देखा है कि स्टार्टिंग में लोग ऐसे ही समझते हैं कि मीन वैल्यू है तो मीन वैल्यू है total observation upon total count, है ना। नहीं करना है, ये नहीं करना है। यहाँ पे जो एवरेज निकालना है उसका फॉर्मूला कुछ अलग होता है, उसका फॉर्मूला कुछ अलग होता है, ये फॉर्मूला होता है, आप देख लीजिए कि average speed equal to total distance travelled upon total time taken, ठीक है। Average speed equal to total distance travelled upon total time taken, ठीक है। ये होता है एवरेज Speed का फॉर्मूला, यानी जितने distance उसने ट्रेवल किया है उसको ऊपर लिखेंगे, यहाँ पे distance लिखेंगे, जितने distance उसने ट्रेवल किया है, और उस distance को ट्रेवल करने के लिए जो रिस्पेक्टिव टाइम उसने लिया है उसको यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, उसको यहाँ पे लिखेंगे। तो ये जो मैंने आपको केस बताया, अब आप बताइए कि इसमें क्या होना चाहिए, एवरेज Speed क्या होनी चाहिए, एवरेज Speed क्या होनी चाहिए। एवरेज Speed यहाँ पे होगी distance ट्रेवल जो उसने किया है 100 प्लस 80 प्लस 160 प्लस 60, और टाइम उसने क्या क्या लिया है, दो चार, ठीक है, दो प्लस चार प्लस चार प्लस दो, ठीक है। तो ये हो गया आपका कितना हो गया, सौ अस्सी, एक सौ अस्सी और एक सौ साठ, दो सौ साठ और साठ, तीन सौ चालीस और साठ, चार सौ, क्या हो गया चार सौ, ठीक है। <clears throat> और चार दो छः, चार दस और दो बारह, तो हो गया चार तिया बारह और चार हंड्रेड, ठीक है। तो ये आपका आ गया speed hundred by three kilometre per hour, ठीक है। ये Speed आ गया एवरेज Speed आपका hundred by three kilometre per hour. तो एवरेज Speed आपने समझा, एवरेज Speed क्या होती है कि <clears throat> एवरेज Speed क्या होती है, total distance travelled by total time taken, ठीक है। और जो टोटल distance ट्रेवल है, रिस्पेक्टिव distance का जो पर्टिकुलर जो रिस्पेक्टिव टाइम होगा, ठीक है, मतलब 100 किलोमीटर जाने में उसने 2 घंटे लिया, ठीक है, 80 के लिए 4 घंटे लिया, 160 के लिए 4 घंटे लिया, 60 के लिए 2 घंटे लिया, तो जितना जितना टाइम ले रहा है, ठीक है, उस टाइम को सम करेंगे और जितना distance ट्रेवल कर रहा है उसका सम करेंगे, sum of distance upon sum of time taken, ठीक है। <clears throat> तो ये आपका हो गया एवरेज Speed का फॉर्मूला, है ना।
तो ये दो स्पेशल केस है, इसके बारे में मैं अभी आऊँगा आपके लिए, है ना। तो एवरेज Speed इक्वल टू मैंने क्या फॉर्मूला बनाया, average speed equal to total, average speed equal to क्या मैंने फॉर्मूला बनाया, total distance upon total time. ये आपका फॉर्मूला एवरेज Speed का बन गया, है ना, ठीक है, ओके ओके। तो चलते हैं, एक क्वेश्चन बनाते हैं, ये एवरेज Speed का एक क्वेश्चन देखते हैं ना, कि राहुल कवर्स 120 किलोमीटर इन 3 आवर्स, ठीक है। राहुल जो है 120 किलोमीटर 3 घंटे में ले रहा है, ठीक है। तो देखो केस यहाँ पे बन रहा है, मतलब कितने सिचुएशन बन रहे हैं ना, यहाँ पे सिचुएशन क्या बन रहा है, पहला सिचुएशन है कि राहुल 120 किलोमीटर 3 घंटे में ले रहा है, यहाँ पे Distance, यहाँ पे टाइम और यहाँ मान लो Speed है, ठीक है। 140 किलोमीटर 140 किलोमीटर 3.5 घंटे में ले रहा है, चल रहा है, ठीक है। 80 किलोमीटर वो 2 घंटे में चल रहा है और 160 किलोमीटर भाई वो 1.5 किलोमीटर 1.5 आवर्स में जा रहा है, ठीक है। तो ये आपका राहुल ने चार अलग अलग तरह का Distance चार अलग अलग टाइम में ट्रेवल किया है, चार अलग अलग तरह का Distance, 120 को 3 घंटे में, 140 को 3.5 घंटे में, 80 को 2 घंटे में और 160 को 1.5 आवर्स में कवर किया है, ठीक है। तो चार अलग अलग तरह का Distance, ठीक है, उसने चार अलग अलग इंटरवल में ट्रेवल किया है, है ना। तो इसकी एवरेज Speed क्या होगी, पूछ रहा है पूरी यात्रा के लिए राहुल की औसत गति क्या होगी, मतलब औसत गति यानी एवरेज Speed यहाँ पे निकालना है आपको। तो यहाँ पे यही नहीं करना है आपको, यहाँ Speed अलग निकालें, यहाँ तो Speed ऐसे 40 होगी, इसको डिवाइड करेंगे तो कितनी आएगी, यहाँ भी 40 आएगी, नहीं यहाँ पे आपकी, यहाँ पे भी 40 आएगी, है ना, यहाँ पे 40, यहाँ भी 40 आ रही है, ठीक है, यहाँ पे कुछ अलग आएगी, है ना, यहाँ पे कुछ अलग आएगी। तो ये Speed को मुझे निकाल के और इसको डिवाइड बाय 4 नहीं करना, ये नहीं करना है ना, यहाँ पे नहीं करना है, इसको एकदम नहीं करना है, ठीक है। तो हमें निकालना है एवरेज Speed, हमें निकालना है एवरेज Speed. तो एवरेज Speed के लिए क्या करना है, एवरेज Speed, तो मैंने क्या बताया था, टोटल Distance, यानी टोटल Distance क्या है, 120 प्लस 140 प्लस 80, है ना, प्लस एक सौ साठ, एक सौ बीस प्लस एक सौ चालीस प्लस अस्सी प्लस एक सौ साठ, ठीक है, upon three plus three point five plus two plus one point five, ठीक है। तो अब इसको सम करेंगे, सम किया तो क्या आया, सम किया तो क्या आया, सम किया तो 120, 260, 341, सम किया तो 500 आया, सम किया तो 500 आया, सम किया तो 500 आया, है ना। अब इसकी ये जो है Distance की सम हो गई, टाइम का सम क्या होगा, टाइम का सम, टाइम किसका अच्छा चल रहा है, सबका अच्छा चल रहा है ना, तो टाइम अच्छा चल रहा है तो टाइम का सम भी दिखा निकालते हैं कैसा चल रहा है ना। थ्री तीन दो पाँच और पाँच दस, टाइम हो गया दस, है ना। तो एवरेज Speed क्या हो गई, 50 kilometre per hour, 50 kilometre per hour, ये आपका आंसर हो गया ना। Answer A, option A is the answer, है ना, ऑप्शन ए आपका आंसर हो गया, ठीक है, क्लियर है। <clears throat> तो देखो यहाँ पे दो स्पेशल केस हैं जो आपको मैं बताऊंगा कि जब एवरेज Speed की एक दो स्पेशल केस है वो मैं आपको बताऊंगा। तो ये स्पेशल केस क्या है मैं आपको समझाता हूँ, बताता हूँ पहले कि आप समझना अच्छे से, कि अच्छे से समझना है ना, क्या है ये देखो, अगर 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 when the distance traveled is constant and two speeds that is x and y is given, ठीक है, अगर अगर distance traveled constant है, मतलब <clears throat> distance traveled constant है, अगर distance traveled constant है, याद रखना कि distance traveled constant होना चाहिए, ठीक है, और दो speed x and y is given, ठीक है, तो एवरेज Speed जो होगी वो होगी two x divide two x into y, यानी two into x into y upon x plus y. मतलब कि दो Speed है, मान लो एक Speed है तुम्हारा, मैं यहाँ पे वेरिएबल है, मैं डेटा से लेता हूँ, नंबर से लेता हूँ कि Speed वन मान लो तुम्हारा है forty kilometre per hour, forty kilometre per hour, ठीक है। Speed टू जो है तुम्हारा वो है मान लो सिक्सटी किलोमीटर पर आवर, ठीक है, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर।
तो अब जैसे Distance जो ट्रैवल है वो कांस्टेंट कैसे है, ये आप एग्जांपल से समझना कि जैसे मान लो कोई पर्सन ए प्लेस ए से, ठीक है, प्लेस ए से गया प्लेस बी, ठीक है, प्लेस ए से प्लेस बी गया, है ना, और यहाँ तक का Distance मान लो 80 किलोमीटर हुआ, क्या हुआ 80 किलोमीटर, ठीक है, वही पर्सन, और ये जो 80 किलोमीटर का मान लो ये 60 किलोमीटर, 40 किलोमीटर पर आवर से गया, 40 किलोमीटर पर आवर से गया, है ना। ये जो पर्सन है, मान लो कोई पर्सन है, <clears throat> मैं हूँ, मान लो मैं Abhishek Anand, है ना, मैं आनंद ए से बी तक जा रहा हूँ, ठीक है, ए से बी तक वो है 80 किलोमीटर, मैं 40 की Speed से जा रहा हूँ, मैं 40 की Speed से जा रहा हूँ। फिर मैं बोल रहा हूँ कि मुझे बी से सी भी जाना है, मुझे बी से सी भी जाना है, मैं यहाँ रुकूंगा नहीं, मैं और आगे जाऊँगा, ठीक है, और आगे जाऊँगा और तेजी से जाऊँगा, और तेजी से जाऊँगा, बी से सी जाना है और उसका Distance मुझे सेम Distance ट्रेवल करना है। बी से सी का भी Distance 80 किलोमीटर पर आवर है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ इस बार मैं 60 किलोमीटर पर आवर की Speed से जाऊँगा और तेज, और तेज जाऊँगा, और तेज जाऊँगा। तो अब देखो इस दो केस, फर्स्ट वाले केस में और सेकंड वाले केस में जो तुम्हारा Distance है वो सेम है, यहाँ भी 80 है, यहाँ भी 80 है, लेकिन फर्स्ट वाले केस में Speed जो है वो अलग है, सेकंड वाले केस में Speed जो है वो अलग है, है ना। तो अब यहाँ पे बोलेगा, पूछेगा कुछ कोई मुझसे कि आनंद जी आपने जो या ए से सी गया, आप ए से सी गए तो आपकी जो औसत गति है, आपकी जो एवरेज Speed है वो क्या है? तो मैं बताऊंगा कि कुछ नहीं है, वो एवरेज Speed जो है वो है two into forty into sixty upon forty plus sixty. मैं तुरंत कैलकुलेट करूंगा और मैं बोलूंगा two into forty six upon hundred, ये ये कैंसिल हुआ, ये हो गया forty eight kilometre per hour. तो मैंने आपको बता दिया कि मेरी Speed, एवरेज Speed जो है वो 48 किलोमीटर पर आवर होगी, ठीक है। तो आपने समझा, आपने देखा कि Distance, जो Distance ट्रेवल है यानी दूरी जो है, अगर वो कांस्टेंट है, दूरी कांस्टेंट है और जो Speed है वो अलग-अलग है, मतलब सेम दूरी को वो अलग-अलग Speed से कवर कर रहा है, तो उसकी एवरेज Speed क्या होगी? तो एवरेज Speed क्या होगी, टू इंटू जो अलग-अलग गति है, अलग-अलग Speed है, उससे मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइडेड बाय सम ऑफ अलग-अलग Speed, है ना, सम ऑफ ये डिफरेंट Speed, मतलब दो अलग-अलग Speed, यानी two into x, two into x into y upon x plus y, ठीक है, मतलब दो Speed है, ठीक है, समझ में आ गया।
तो ये रहा आपका special case number one, special case number one, ठीक है। इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन करते हैं, देखते हैं एक और क्वेश्चन <coughs> इस पे बेस्ड अगर कोई क्वेश्चन है, हाँ है, इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन लेकर आऊँ कि Vivek covers point P from point A at 25 kilometre per hour, ठीक है। एक विवेक, विवेक हैं हमारे मित्र, वो बोल रहे हैं कि वो ए से बी गए, ए से बी गए, हमारे मित्र विवेक ए से बी गए, उसने 25 किलोमीटर पर आवर से ए से बी गया, ठीक है ना, 25 किलोमीटर पर आवर से वो गए। उसके बाद वो वापस बी से ए आए, है ना, वापस ए से बी गया और वापस बी से ए आया, ठीक है। लेकिन इस बार वो तेजी से गए, यानी विवेक को जाना होगा, पहले तो वो गए ऑफिस, यानी विवेक, इससे मुझे एक चीज समझ में आ रही है, इससे मुझे एक चीज समझ में आ गई इस क्वेश्चन से कि विवेक का घर ए है और विवेक का ऑफिस बी है, विवेक का घर ए है, विवेक का ऑफिस बी है, यानी ऑफिस स्लो स्लो जा रहा है बेचारा, काम करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, लेकिन जब घर आने की खुशी है, अरे यार चलो तेजी से चलते हैं ना। तो विवेक काम के लिए तत्पर नहीं है, मैं अपने मित्र को बोलूंगा ऐसा क्यों है विवेक, है ना, ठीक है। तो अब बोल रहा है कि विवेक की जो जर्नी है, उसकी, विवेक का जो होल जर्नी है उसकी औसत गति क्या होगी, उसकी औसत गति क्या होगी, यानी एवरेज स्पीड क्या होगी। तो विवेक ए से बी 25 किलोमीटर पर आवर की 25 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, ठीक है, और बी से ए 75 किलोमीटर घंटा की गति से तय करता है। तो पूरी यात्रा के लिए विवेक की औसत गति ज्ञात कीजिए, ये हमें पूछ रहा है, ठीक है। तो क्या करेंगे, two into twenty five into seventy five upon पच्चीस प्लस पचहत्तर, ठीक है। तो दो गुना, अब इसको मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है इसे, है ना, मल्टीप्लाई नहीं करना है आपको, 25 और 75 को सीधे 100 लिखो और 25 चौक दो दूने और ये कर करा तो आ जाएगा 37.5 किलोमीटर। ये हो गई विवेक की औसत गति, ये हो गई विवेक की औसत गति। तो ये जो केस नंबर वन आपने देखा, अब देखो यहाँ पे आप बोलोगे डिस्टेंस सेम है, हाँ है, बिल्कुल है, डिस्टेंस सेम है क्योंकि ए से बी गया और वापस बी से ए आया, है ना, तो डिस्टेंस तो बदल नहीं रहा है, डिस्टेंस सेम है, है ना। तो ये हो गया विवेक का औसत गति, है ना, ओके। तो ये जो आपका था, हम्म, कहाँ किया जी क्वेश्चन, हम्म, तो ये आपका जो स्पेशल केस नंबर वन आपने समझ लिया। अब जो केस नंबर टू है, जो केस नंबर टू है वो हम देखेंगे। तो केस नंबर टू क्या है वो हम समझेंगे, है ना। <clears throat> केस नंबर टू क्या कह रहा है? केस नंबर टू क्या कर रहा है कि स्पेशल केस नंबर टू ये कह रहा है कि व्हेन, जब the time taken is constant, जब समय जो लिया गया है वो कांस्टेंट है, मतलब वो ना घट रहा है ना बढ़ रहा है, and two speeds that is x and y is given, तो अगर फिर उसके बाद दो स्पीड x और y दिया गया है तो एवरेज स्पीड जो होगी x plus y by two होगी। ये तो और ही आसान लग रहा है, ये तो और ही आसान है, बस दोनों को जोड़ो और दो से डिवाइड कर दो, है ना। मतलब क्या कर रहा है कि देखो टाइम टेकन इज कांस्टेंट, अब देखो टाइम टेकन कांस्टेंट है तो एवरेज स्पीड मतलब यहाँ पे डिस्टेंस अलग हो सकते हैं ना, टाइम टेकन कांस्टेंट है। तो समझते हैं एग्जांपल से कि मैं फिर से मैं जा रहा हूँ, है ना, फिर मैं जा रहा हूँ, अब की बार मैं ए से बी गया, ए से ए से बी गया, ठीक है, ए से बी गया, इस बार ए से बी मैं मान लो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गया, है ना, और ए से बी जाने में मुझे पाँच घंटे लगे, पाँच घंटे लगे, ठीक है। अब मुझे बोलना है कि मैं यहाँ रुकूँगा नहीं, मैं और आगे जाऊँगा। फिर मैं बी से सी गया, बी से सी गया, बी से सी भी जाने में मुझे पाँच घंटे लगे, बी से सी जाने में भी मुझे, मैंने बोला कि मैं पाँच घंटे में ए से बी गया, अब मुझे बी से सी भी पाँच घंटे में जाना है, ठीक है। तो लेकिन मैं इस बार ज़्यादा की स्पीड से जाऊँगा और तेज जाऊँगा और तेज भागूँगा, तो मैं इस बार पचास की स्पीड से चला गया, मान लो फिफ्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चला गया, है ना। तो <clears throat> अब देखो कि ये जो स्पेशल केस है, यहाँ पे टाइम सेव है, मैं ए से बी भी पाँच घंटे में जा रहा हूँ, बी से सी भी पाँच घंटे में जा रहा हूँ, तो यहाँ जो डिस्टेंस है आपका वो ढाई सौ किलोमीटर ट्रेवल किया मैंने, यहाँ जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो ढाई सौ किलोमीटर ट्रेवल किया, यहाँ जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो दो सौ किया, यहाँ पे जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो दो सौ किया, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या कर रहा है, time taken is constant, time taken constant है, डिस्टेंस कांस्टेंट नहीं होना चाहिए। डिस्टेंस कांस्टेंट हो जाएगा तो सब कुछ कांस्टेंट हो जाएगा, है ना, डिस्टेंस कांस्टेंट हो जाएगा तो सब कुछ कांस्टेंट हो जाएगा। तो हम्म, अब बताओ कि एवरेज स्पीड क्या होगी। तो एवरेज स्पीड देखो, एवरेज स्पीड क्या होगी, तो एवरेज स्पीड इस स्पेशल केस के अकॉर्डिंग x प्लस वाई, यानी मेरा पहला स्पीड जो है ये x है, दूसरा स्पीड है y, ठीक है। तो क्या होगा, 40 plus 50, 40 plus 50 divided by two हो जाएगा और हो जाएगा नब्बे बटा दो, यानी 45 किलोमीटर पर आवर। तो आनंद भाई यानी मैं, आनंद भाई यानी मैं, वो 45 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से औसत गति होगी जब ए से सी तक जाएँगे, है ना। ए से सी तक अगर आनंद भाई जा रहे हैं दो पार्ट में, तो मेरी जो गति होगी, स्पीड होगी, वो 45 किलोमीटर पर आवर औसत गति होगी, है ना। तो यहाँ पे देखो, अगर एवरेज स्पीड का जो जनरल फॉर्मूला है अगर उससे मैं निकालूं तो भी निकल जाएगा, है ना। क्या हुआ, total distance 200 plus 250 upon time क्या है, पाँच पाँच दस। देखो आ गया ना, क्या आ गया, आ गया ना, चार सौ पचास बटा दस, देखो आ गया 45 आ गया। तो हमें उस गली जाना ही क्यों जिस गली में हमें रिजल्ट देर से मिले, ठीक है। हमें उस मेथड को पढ़ना ही नहीं जब हमारे पास कुछ उसके ट्रिक्स वाले कुछ स्पेशल केस मिल गए जिससे हमारी प्रॉब्लम और आसान हो जा रही है, तो हम इसे पढ़ेंगे। हम किसे पढ़ेंगे, इसे पढ़ेंगे। बस मैंने उसे आपको बता दिया कि ऐसा भी हो सकता है, है ना, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। हम्म, तो एक क्वेश्चन कर लेते हैं इस पे। एक क्वेश्चन है, Aman takes, Aman takes five hours to cover point B from point A. Aman भाई है, अमन भाई हैं, वो ए से बी, ए से बी जा रहे हैं, ए से बी जा रहे हैं, तो कितने की स्पीड से जा रहे हैं, 60 की स्पीड से जा रहे हैं, 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहे हैं और जाने में 5 घंटे ले रहे हैं, ठीक है। And take same time to cover point C from point B, और सी तक भी जा रहे हैं भाई साहब, और इस बार 70 किलोमीटर की स्पीड से जा रहे हैं, 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से सी तक जा रहे हैं और सेम टाइम ले रहे हैं ना, और सेम टाइम ले रहे हैं यानी 5 घंटे ले रहे हैं। Find the his average speed. तो अभी हो बताया मैंने कि एवरेज स्पीड का जो सेकंड वाला स्पेशल केस है x plus y upon two, क्या हो गया, x plus y upon two यानी पैंसठ kilometre per hour, sixty five kilometre per hour औसत गति इसकी होगी 65 किलोमीटर पर आवर। तो ये जो आ, आपका क्लास है, आज मैंने आपको बताया time speed and distance यानी समय, गति और दूरी का बेसिक Concept है ना। बेसिक Concept मैंने आपको पढ़ाया, उससे रिलेटेड मैंने तीन कंक्लूजन निकाले। तीन कंक्लूजन ये था कि speed is directly proportional to distance, speed is inversely proportional to time taken and distance is directly proportional to time taken. ये आपको तीन कंक्लूजन निकाल के मैंने पढ़ाया। फिर हमने पढ़ा औसत गति यानी एवरेज Speed, ठीक है। एवरेज Speed के दो केसेस देखे। एक केस में क्या देखा, एक केस में देखा कि Distance कांस्टेंट होता है, एक केस में देखा कि टाइम कांस्टेंट होता है ना। अब <coughs> जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी, जो मैं नेक्स्ट क्लास लेकर आऊंगा, उसमें हम लोग time speed and, time speed and distance based questions करेंगे जो एग्जाम से पूछे जाते हैं। तो हम लोग बेसिक क्वेश्चन से एडवांस क्वेश्चन की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो आप नेक्स्ट क्लास जो हमारी आएगी उसे देख, आ, देखें, उसे पढ़ें और उसे देखना ना भूलें, क्योंकि इससे आपकी चीज़ें और आसान हो जाएगी, चीज़ें और क्लियर हो जाएगी, क्योंकि आप जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तभी आपका Concept और क्लियर होगा, ठीक है। तो पूरे हमारे चैनल्स में जितने वीडियो आते हैं, जो भी हम आपके लिए कंटेंट लेकर आते हैं, आपके तैयारी के लिए, आपके प्रिपरेशन के लिए बहुत ही ज़रूरी है ये सब कंटेंट लाना, और हम चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन जल्द से जल्द हो। तो अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। साथ ही आप हमारे चैनल को शेयर भी करें ताकि ज़्यादा लोग हमारे चैनल से जुड़ जाएं, और हमें भी अच्छा लगेगा जब ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़े हैं तो हमें और अच्छा लगेगा। और आपके भी जो साथी हैं, आपके जो मित्र हैं, वो अगर इस चैनल के माध्यम से पढ़ते हैं तो उनका भी सिलेक्शन हो जाएगा, है ना। कर भला तो हो भला, तो सबका भला करें, है ना। और हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप हमारे वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें भी खुशी होती है और हमारे अंदर और जो जोश आता है कि हम और पढ़ाएं और पढ़ाएं और पढ़ाएं। तो आपके लिए हम जोश के साथ और खूब मेहनत के साथ, लगन के साथ हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं वीडियो, और हम ये भी चाहेंगे कि आप भी खूब लगन से पढ़ाई करें। So thank you for watching this video, और जल्दी से जल्दी इसे सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करें। Thank you so much, thank you, thank you.